सजल श्रद्धा, प्रखर प्रज्ञा। श्रद्धा अर्थात श्रेष्ठता से असीम प्यार, अटूट अपनत्व, सजलता, तरलता इसकी विशेषता है। पानी पर कितने भी प्रहार किए जाएँ, वह कटता, टूटता नहीं है। पानी से टकराने वाला उसे तोड़ नहीं पाता, उसी में समा जाता है। श्रद्धा की यही विशेषता उसे अमोघ प्रभाव वाली बना देती है। प्रज्ञा अर्थात जानने, समझने, अनुभव करने की उत्कृष्ट क्षमता, दूरदर्शी विवेकशीलता, प्रखरता इसकी विवेश विशेषता है। प्रखरता की गति अबोध होती है। प्रखरता युक्त प्रज्ञा हज़ार अवरोधों, भ्रमों को चीरती हुई यथार्थ तक पहुँचने एवं बुद्धि के उत्कृष्टतम नियोजन में सफल होती है। सजल श्रद्धा, प्रखर प्रज्ञा तीर्थ के सनातन मूल घटक हैं। यहाँ ऋषियों, अवतारी सत्ताओं के प्रभाव से ये दोनों धाराएँ सघन सबल हो जाती हैं, वहीं तीर्थ विकसित प्रतिष्ठित हो जाते हैं। युग तीर्थ, गायत्री तीर्थ के भी यही मूल घटक हैं। युग तीर्थ के संस्थापक वेदमूर्ति, तपोनिष्ठ, युग ऋषि पंडित श्री राम शर्मा आचार्य एवं स्नेह सलीला वंदनीय माता भगवती देवी शर्मा की वास्तविक पहचान उनके शरीर नहीं, उनके द्वारा प्रवाहित प्रखर प्रज्ञा एवं सजल श्रद्धा की सशक्त धाराएँ रही हैं। इसलिए उनके स्मृति चिन्हों के रूप में उनकी स्थूल काया की मूर्तियाँ नहीं, उनके सूक्ष्म तात्विक प्रतीकों के रूप में उन स्मृति चिन्हों को स्थापित किया गया है। वे जीवन भर दो शरीर, एक प्राण रहे। इसलिए उनके शरीर का अंतिम संस्कार एक ही स्थान पर उनके तात्विक प्रतीकों के समीप संपन्न कर उसी स्थल को उनके संयुक्त समाधि स्थल का रूप दे दिया गया है। तीर्थ चेतना के इन प्रतीकों पर अपनी श्रद्धा समर्पित करके सत्य प्रयोजनों के लिए उनसे शक्ति, अनुदान, आशीर्वाद सभी श्रद्धालु प्राप्त कर सकते हैं। जय गुरुदेव।